Hello students, good morning, good afternoon, good evening. और सब लोगों का पढ़ाई अच्छा से चल रहा होगा। और जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास अर्ली पहुंच जाए। रही बात आज का जो करंट अफेयर, इसमें 10 से 12 बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इससे सवाल पूरा उम्मीद मुझे है कि ज़रूर आएगा प्रीलिम्स में। तो थोड़ा सा आप लोग सीरियस होकर के पूरे वीडियो को आप देखो, समझो और इसमें से पॉइंट्स निकालो, क्योंकि आपसे छोटे-छोटे जो फैक्ट्स हैं वो रेयर पूछेगा यूपीएससी में। यूपीएससी का क्वेश्चन अपने आप में एक क्वेश्चन के अंदर चार चार क्वेश्चन होता है। तो अब चूँकि टाइम भी आप लोगों के पास अब कम है और वैसे में आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो करेंट का जो एरिया है वो ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा आप लोगों का। तो चलो चलते हैं स्लाइड की तरफ। और हमारा जो पहला स्लाइड है वो है भारत का पहला अंतरिक्ष अपशिष्ट मॉनिटरिंग एवं ट्रैकिंग सिस्टम। देखो ये अब तक हमारे पास ये जो सिस्टम है ये यूनिक इस सेंस में है कि अंतरिक्ष में जो भी रॉकेट जिस भी सैटेलाइट को लेकर के जाता है तो ज़्यादातर जो सैटेलाइट है जब तक वो काम करता है तब तक तो ठीक है, लेकिन उसका एक अपना अवधि होता है। अगर कोई सैटेलाइट दो साल में, कोई पाँच साल में, कोई दस साल में, कोई पंद्रह साल में, वो तय है कि उसका अपना उस अवधि के बाद वो सैटेलाइट बेकार हो जाएगा। तो वैसे सैटेलाइट को तो हम लेके तो आते नहीं हैं वापस। तो वैसे में ये जो जो बेकार हो चुका जो सैटेलाइट है या किसी रॉकेट का कोई टूटा फूटा भाग है या मैन मेड जो भी आ, कोई भी आइटम्स जो स्पेस में ले जाया गया है और वहाँ जाने के बाद वो मलबे में बदल जाता है, वैसे मलबे को हम लोग बोलते हैं अंतरिक्ष मलबा। तो अब तक ये मलबा जो था वो पृथ्वी के सबसे निचले कक्षा में था, लियो में। अब क्या हुआ है कि हम उसको प्रॉपर इंडिया में कोई ऐसा सिस्टम नहीं था कि हम ट्रैक करें, हालांकि जो डेवलप्ड नेशंस हैं वहाँ पे सिस्टम है, लेकिन इस बार पहली बार क्या हुआ, भारत का एक कंपनी जिसका नाम है दिगंतरा, ये जो कंपनी है इसने देश का पहला स्पेस सर्विलांस करने का काम किया है। और ये अंतरिक्ष में जो मलबा है, मतलब पिछले के पृथ्वी के जो निचले कक्षा में जो मलबा है, ये उसको ये मॉनिटर करने का काम करता है, उसको ट्रैक करने का काम कर ये करने में सक्षम है। और इसके जो संस्थापक है वो है अनिरुद्ध शर्मा एवं राहुल रावत। और इस कार्य के लिए इस कंपनी को 25 लाख रुपया का अनुदान भी प्राप्त हुआ है। और वो अनुदान जो दिया है वो दिया है Indian Institute of Science Bangalore ने। और भारत आ, ऐसा सफलता के कारण आज जहाँ पे हम पहले से ही अंतरिक्ष में काफ़ी सक्रिय रूप में थे, जहाँ पे पहले से हमारा जो अभियान था काफ़ी सस्ता था, जिसके कारण क्या हुआ, दुनिया भर के जो देश हैं वो अपने अपने उपग्रह को हमें दे रहे थे कि भाई अपने रॉकेट से हमारे उपग्रह को प्रक्षेपित कर दीजिए। तो हमारा जो अभियान इसमें काफ़ी अब तेज़ी और आएगा, क्योंकि हम जब मॉनिटर करेंगे, जब हम ट्रैक करेंगे इन अवशिष्टों को, तो हम आगे चल कर के ऐसे व्हीकल को भी हम डेवलप कर रहे हैं जिस इन अवशिष्टों को हम ला सकें और उससे प्रशांत महासागर में स्थित एक पॉइंट, एक जगह है, उसका नाम है पॉइंट नीमो। तो पॉइंट नीमो मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, तो पॉइंट नीमो पे में हम ला करके इसको गिरा सकें और इस प्रकार से हम इस अपशिष्ट को हम कम कर सकें। चलो अगले स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगला स्लाइड है ये बेसिकली ये है मिन्यूटमैन थ्री। ये अमेरिका का एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है। ये इंटर कॉन्टिनेंटल ये बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जिसको अमेरिका ने डेवलप किया है। और इस मिसाइल का सबसे जो बड़ा बात है इसका है उसका है इसका रेंज। इसका रेंज है तेरह हज़ार किलोमीटर और ये जो पेलोड कैपेसिटी इसका है वो है चौंतीस हज़ार चार सौ सड़सठ किलोग्राम और ये दोनों चीज़ें इसे काफ़ी यूनिक बनाता है। अब यहाँ पे अमेरिका इस मिसाइल के लिए काफ़ी पहले से प्रयासरत था, अब जाकर के उसने इसका परीक्षण किया है और ये जो मिसाइल है इस सतह से हवा में मार करने वाली परंपरागत और परमाणु दोनों तरह के युद्धक सामग्री को ले जाने में सक्षम है। अब तेरह किलोमीटर तेरह हज़ार किलोमीटर रेंज, जैसे हमारे पास अग्नि फाइव है, तो अग्नि फाइव का जो ऑफिशियल जो रेंज है वो है पाँच हज़ार आठ सौ किलोमीटर। चाइना के पास जो मिसाइल है उसका रेंज है ऑलमोस्ट चौदह हज़ार किलोमीटर का। रसिया के पास जो मिसाइल है वो है सोलह हज़ार किलोमीटर का और वो बाईस हज़ार किलोमीटर पे काम कर रहा है। और अमेरिका अभी हाल में जो मिन्यूटमैन है जिसका रेंज तेरह हज़ार किलोमीटर है, इसका परीक्षण किया है। और इसमें याद रखना आप लोग मैक्सिमम कि ये रेंज, चूँकि आपसे जो पूछा जाएगा रेंज, और ये सतह से हवा में मार करने में सक्षम है और ये तीन चरण चरण वाला ठोस ईंधन पर आधारित है। मतलब इसके जो तीन जो स्टेज हैं अलग अलग, सब में जो ईंधन होगा वो ठोस, इसमें प्रणोदक या ईंधन का इस्तेमाल किया गया है। चलो एक और है, नेक्स्ट है flood early warning system FEWS. देखो ये नाम ही है फ्लड का मतलब है बाढ़, तो बाढ़ के विषय में हमें ये पहले अवगत कराने वाला ये प्रणाली है जिसका विकास आ, किया है टेरी और एनडीएमए, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने।
और ये मौसम का पूर्वानुमान आधारित चेतावनी प्रणाली है जो बहत्तर घंटे पहले बाढ़ का हमें चेतावनी दे देगा ये। तो इसको आप लोग याद रखना यहाँ पे है। इसके बाद जो अगला स्लाइड हम लोग का है वो है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी के बारे में। देखो ये जो एजेंसी है बेसिकली अब तक क्या है कि गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट में एक्टिव थी, पर अब जाके गवर्नमेंट ने क्या किया, इस इस एजेंसी को कुछ जिम्मेदारी दे दिया है। अब एजेंसी क्या होगा कि ये अब जो बैंक है या जो सरकारी नौकरी है उसके लिए एक सामान्य पात्रता परीक्षा लेगा जो अलग अलग भाषा में लेगा और इस प्रकार से ये भर्ती करेगा। अब इसका महत्व थोड़ा समझते हैं। ये जो एजेंसी है इसका स्थापना का उद्देश्य भर्ती अथवा चयन में आसानी लाना है, ताकि जो उम्मीदवारों को सरकारी नौकरी या सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में चयनित होने के लिए प्रोटोकॉल का पालन करने में आसानी होगी। अब जरा इसका पृष्ठभूमि समझते हैं। वर्तमान में सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंक और अन्य एजेंसियों के लिए परीक्षा आईबीपीएस, कर्मचारी चयन आयोग मतलब एसएससी और रेलवे भर्ती बोर्ड के माध्यम से आयोजित की जाती है। और ऐसे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एजेंसियां हैं, उसका जो संख्या है केंद्र सरकार में वो 20 से अधिक ऐसे एजेंसी हैं। फिर जाकर के राष्ट्र तो इन सबको धीमे धीमे सरकार क्या करी, हटा रही है और एक राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी को रिक्रूट किया है। और ये एजेंसी को पहली बार केंद्रीय बजट 2020 में प्रस्तावित किया गया था और यह आर्थिक रूप से वंचित और दूर दराज के क्षेत्रों के युवाओं के लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होने वाला है, क्योंकि यह एजेंसी कई भाषाओं में परीक्षा आयोजित करेगी। चलो नेक्स्ट स्लाइड हम लोग हैं संयुक्त अरब अमीरात, जो हाल में इजराइल के साथ शांति समझौता किया है। इसमें कुछ बातों को मैं बताता हूँ, कुछ आप लोग आईआर के जहाँ पे क्लास व्लास कर रहे हो वहाँ पे समझ पाओगे, या जब मैं आईआर का वीडियो बनाऊंगा तो वहाँ पर डिटेल में बता दूंगा आप लोगों को। हालांकि स्लाइड में जितने कंटेंट है इसको आप लोग पढ़ सकते हो। देखो संयुक्त अरब अमीरात हाल ही में इजराइल के साथ शांति समझौता पर हस्ताक्षर करने वाला पहला खाड़ी देश बना है। अब इस इस जो समझौते, इसका नाम है अब्राहम समझौता भी नाम है, याद रखना। इजराइल, मिस्र और जॉर्डन के बाद शांति समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला तीसरा अरब देश है ये संयुक्त अरब अमीरात। अब्राहम इसका जो समझौता है इसका नाम अब्राहम क्यों है? तो अब्राहम नाम तीन प्रमुख अब्राहमिक धर्मों, जिसमें यहूदी है, ईसाई है और इस्लाम है, इससे ये मिल करके बना हुआ है। और इस समझौते ने वेस्ट बैंक पर इजराइल के कब्जे को रोक दिया है। अब वेस्ट बैंक पे ये कब्जे को रोक जो दिया है तो ये क्या है हम बताएंगे आगे। वेस्ट बैंक इजराइल और जॉर्डन के बीच है, याद रखना इसको। जो वेस्ट बैंक था ये इजराइल और जॉर्डन के बीच है।
और देखो, इस समझौते के अनुसार इजराइल और यूएई आने वाले हफ्तों में सीधी उड़ान, दूरसंचार, पर्यटन, ऊर्जा, सुरक्षा और स्वास्थ्य देखभाल पर समझौतों पर हस्ताक्षर करेगा। साथ ही दोनों मिलकर के कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए अपना रणनीति तैयार करेगा। अब ये जो समझौता है इसका महत्व क्या है? देखो, ये जो समझौता है इसका मध्यस्थता किया है अमेरिका ने, और यूएई और इजराइल दोनों संयुक्त राष्ट्र राज्य अमेरिका का जो करीबी सहयोगी है, और यह सौदा अब ईरान के विरुद्ध इसका इस्तेमाल कर सकेगा। मतलब ईरान के विरुद्ध क्या हुआ, अमेरिकी जो खेमा है वो ज़्यादा मजबूत हो गया। अब ईरान तीनों शक्तियों अमेरिका, इजराइल और यूएई के अनुसार क्षेत्र में मुख्य खतरा है। अब समझते हैं इसका जो पुराना जो हिस्ट्री है वो मामला क्या है। देखो, अरब इजराइल युद्ध के अंत में जॉर्डन द्वारा वेस्ट बैंक पर कब्जा कर लिया गया था। जब अरब और इजराइल का युद्ध हुआ था तो उस युद्ध के अंत में जॉर्डन ने क्या किया था कि वेस्ट बैंक पर कब्जा कर लिया था। बाद में उन्नीस सौ सड़सठ में इजराइल ने फिर से इसे वापस ले लिया। किसको? वेस्ट बैंक को। अब उन्नीस सौ सड़सठ के दौरान इजराइल को सीरिया, मिस्र और जॉर्डन की संयुक्त सेना ने हराया और यह सौदा अब इजराइल द्वारा वेस्ट बैंक के कब्जे को रोक देता है। तो आप लोगों को यही रखना है कि जो कब्जा इजराइल का था अब वो कब्जा उस पर नहीं रहेगा, उस पर फिलिस्तीन का भी प्रक्रिया प्रतिक्रिया है और उस पर अपना अपना सबका प्रतिक्रिया है। तो आप लोगों को फिलहाल जो करंट यहाँ पे है ये याद रखना आप लोगों को है कि संयुक्त अरब जो अमीरात के साथ समझ जो शांति समझौता हुआ उसका एक उसका नाम क्या है? तो अब्राहम। और अब्राहम क्या है? तो ये जो तीन धर्म है, यहूदी, ईसाई और इस्लाम, इससे संबंधित है। और इस समझौते के बाद अब क्या होने वाला है कि जो वेस्ट बैंक है उस पर भी इजराइल का कब्जा अब नहीं रह जाएगा, उसको रोक दिया गया है। चलो अगला स्लाइड लेते हैं। अगला स्लाइड हमारा है, ताइवान ने अमेरिका से एफ सिक्सटीन जेट खरीदने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अब एफ सिक्सटीन जो जेट है ये था किस ये, ये है अमेरिका का। ताइवान के साथ ये समझौता पहले से ही था, पर अब ताइवान जाकर के इस पे हस्ताक्षर किया है और ये अब खरीदना चाहता है। अब इससे ज़्यादा समस्या किसको हो रहा है? चीन को हो रहा है। अब चीन को समस्या क्यों हो रहा है? तो चीन को जो समस्या हो रहा है तो उससे पहले तो समझते हैं एक चीज़ को कि विश्व स्वा-, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, देखो डब्ल्यू एच ओ हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने ताइवान को विश्व स्वास्थ्य संगठन में शामिल करने के लिए साठ देशों को अपना समर्थन देने के लिए पत्र लिखा था, अमेरिका ने लिखा था, जिसमें Britain, Canada, Germany, Thailand, Australia और सऊदी अरब शामिल ये सब है। इसके अलावा भी अन्य जो देश हैं वो है। टोटल देश कितना है? साठ देश है। आज तक चीन के दबाव के कारण ताइवान डब्ल्यू एच ओ का हिस्सा नहीं है।
याद रखना इसको। इससे चीन और अमेरिका के बीच तनाव पैदा हो गया, चूँकि अमेरिका ताइवान का साथ दे रहा है और चीन चूँकि दबाव बनाए हुए है और इसलिए अब तक वो डब्ल्यू एच ओ का हिस्सा नहीं हो पाया। अब चीन के साथ क्या इशू है वो भी समझते हैं हम लोग आगे हैं। भारत द्वारा 2020 में डब्ल्यू एच ओ की अध्यक्षता संभालने के साथ अमेरिका ताइवान विश्व स्वास्थ्य संगठन में लाने का कोशिश कर रहा है। मतलब जब भारत का, जब भारत से डब्ल्यू एच ओ का जब अध्यक्ष चुना गया तो अब अमेरिका चाहता कि ताइवान जो है डब्ल्यू एच ओ का भीतर आ जाए। अब चीन का इशू क्या है वो समझते हैं। देखो, चीन अपनी वन चाइना नीति के तहत ताइवान पर दावा करता है। ताइवान का चीन के साथ एक बड़ा व्यापार अधिशेष है और वह चीन का शीर्ष व्यापार भागीदार है। ताइवान स्वशासित है और इसे कभी भी औपचारिक रूप से चीनी मुख्य भूमि से स्वतंत्रता की घोषणा नहीं की है। स्वशासित है पर उसने घोषणा नहीं की है। ताइवान एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग, विश्व व्यापार संगठन और एशियाई विकास बैंकों का सदस्य है। अब वन चाइना नीति क्या है? देखो, चीन की वन चाइना नीति कहती है कि चीन के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने के इच्छुक किसी भी देश को इस तथ्य से सहमत होना चाहिए कि केवल एक चीन है। याद रखना कि केवल एक चीन है। इसके अलावा देश को ताइवान के साथ अपने सभी औपचारिक संबंधों को समाप्त करना चाहिए। अब भारत के साथ ताइवान का क्या संबंध है देखते हैं हम जरा। भारत और ताइवान विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग कर रहा है। भारत ने 2010 से वन चाइना नीति का समर्थन करने से इनकार कर दिया है। थोड़ा सा एफ सिक्सटीन के विषय में भी देख लेते हैं हम लोग हैं। इस फाइटर जेट को क्षेत्र में मंजूरी दी गई थी। अमेरिका ने मंजूरी के बाद से छियालीस सौ से अधिक हवाई जहाज़ों का निर्माण किया हुआ है। ठीक है, और वो दुनिया भर के देशों को वो बेचने के लिए तैयार है, जिसमें पाकिस्तान भी है, जिसमें ताइवान भी है। चलो नेक्स्ट हमारा है इनोवेशन चैलेंज फंड। देखो ये इनोवेशन चैलेंज फंड क्या है, ये यूके का फंड है, यूनाइटेड किंगडम का। इसने भारत में आ, मतलब भारत को तीन मिलियन पाउंड का, तीन मिलियन पाउंड का एक फंड भारत को दे रहा है, ताकि भारत में जो शिक्षाविद हैं या जो भारतीय वैज्ञानिक हैं उनका जो शोध कार्य है उसमें बढ़ोतरी हो। मतलब इस प्रकार से ये जो फंड के कारण क्या हुआ, जो यूके भारत है वो यहाँ पे टेक्नोलॉजी के साझेदारी का निर्माण जो है वो बढ़ेगा और टेक्नोलॉजी के साझेदारी का निर्माण बढ़ने से में अब ब्रिटेन का क्या भूमिका होगा और इंडिया का क्या भूमिका होगा। देखो, यूके का जो भूमिका है उसमें क्या है कि ब्रिटिश उच्चायोग इन परियोजनाओं में से सर्वश्रेष्ठ का चयन करेगा, मतलब परियोजनाओं और आवश्यक धन उपलब्ध करवाएगा। भारत अनुसंधान प्रक्रियाओं को स्वदेशी बनाने के लिए अधिक से अधिक धन देश में लाने का प्रयास कर रहा है और इनोवेशन जो चैलेंज फंड है वो उसी का एक कदम है। इस कोष का उपयोग करके, जो भी ये फंड है इसका उपयोग करके भारतीय वैज्ञानिकों को ज्ञान संसाधन कार्य में वो उपयोग कर सकेगा, शोध कर सकेगा। और जो अब तक जो प्रतिभाशाली जो भारतीय थे, जो ब्रेन ड्रेन यहाँ पे हो रहा था कि भाई जो मस्तिष्क है वो भारतीय का है और चूँकि यहाँ पे शोध कार्य के लिए जो ज़रूरी जो अवसंरचना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा था, तो वो यहाँ से बाहर चला जा रहा था। तो वैसे में अगर उनको यहीं पे सब कुछ मिलेगा तो वो अनुसंधान कार्य यहीं पे करेगा और इसमें ब्रिटेन अपना भागीदारी दे रहा है। अब इसके लिए जो कुल जो फंडिंग है, जो भी इसमें फंड आएगा तो उस फंड में समय समय पे आगे भी वो कंटिन्यू करेगा और फिलहाल वो तीन मिलियन पाउंड का वो फंड दे रहा है। ऐसा ही एक अभियान है प्रोजेक्ट निर्माण श्री। देखो, यह यूरोपीय संघ द्वारा संचालित महिला सशक्तिकरण के लिए विकसित किया गया प्रोजेक्ट है ये, और इसे उड़ीसा और महाराष्ट्र के चार जिलों में लागू किया जाएगा। याद रखना, इस परियोजना के तहत महिलाओं के आवास क्षेत्र में विभिन्न कार्यों में शिक्षित किया जाएगा और इसमें जो कुल लागत आएगा उसका 90 परसेंट यूरोपीय संघ देगा और शेष जो फंड है वो हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी इंडिया ये देगा। अब इस परियोजना से जो भारत में जो महिलाओं की जो स्थिति है विशेष करके वो ज़्यादा बेहतर होगी और लगभग उनका जो स्किल है उसमें भी क्या होगा, वो भी बढ़ेगा। तो इसीलिए ये प्रोजेक्ट श्री फंड है। तो ये सवाल पूछ सकता है कि प्रोजेक्ट श्री फंड किस चीज़ के लिए, तो ये महिला सशक्तिकरण के लिए। अच्छा, एक ये बड़ा शानदार न्यूज़ है कि दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज, देखो भारतीय रेलवे मणिपुर में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है। अब यह जो पुल है ये 141 मीटर ऊंचा है और इसे मोंटेनेग्रो यूरोप में जो वहाँ जो है एक सौ उनचालीस मीटर लंबा है, जो माला रिज का जो पुल है, पुल का नाम है, उसके रिकॉर्ड के भी छोड़ देगा चूँकि उसे ये दो मीटर ज़्यादा ऊंचा है। इस ये जो पुल है इसका जो 111 किलोमीटर लंबी इम्फाल रेलवे लाइन परियोजना का ये ये पुल जो होगा, ये हिस्सा होगा और इस पुल का जो लंबाई होगा वो है 703 मीटर, याद रखना। यहाँ पे इसका क्या था, एक सौ एक सौ उनचालीस मीटर लंबा और ये कितना है, 703 मीटर लंबा है ये। अब इस पुल से क्या फ़ायदा होगा? देखो, भारत सरकार क्या चाह रहा है कि जो नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट्स हैं उनको हम वैसे ही वहाँ के लोगों को, वहाँ के स्टूडेंट्स को आ, जितना बन सकता है भारत सरकार से वो मैक्सिमम वहाँ पे लोग दे रहा है, ताकि वो जो लोग हैं वो भारत के साथ मिलजुल कर रहें, मिलजुल कर काम करें और उनका विकास हो। और इसलिए ज़रूरी क्या है कि उनके साथ हमारा व्यापार और कनेक्टिविटी को हम बढ़ाएं। और इसी दिशा में भारत सरकार हर संभव प्रयास कर रहा है और इसी के तहत कई सारी परियोजनाओं को सरकार चला रहा है, जिसमें सड़क भी है, रेलवे लाइन भी है, अंतर्देशीय जलमार्ग परियोजनाएं भी हैं, ठीक है ना। और इसी के तहत मणिपुर में तेरह राजमार्ग परियोजनाओं का भी शिलान्यास किया है। अब राजमार्ग जो परियोजनाओं के बारे में थोड़ा सा समझते हैं, इसमें है। देखो, यह जो परियोजनाएं हैं, जो राजमार्ग परियोजनाएं हैं, ये राज्य में सोलह किलोमीटर राजमार्ग का निर्माण करेगा, जो भारत के एक्ट ईस्ट पॉलिसी को बढ़ावा देने में मदद करेगा। अब ये मेन में जब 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 आप लोग लिखोगे तो वहाँ पे काम आएगा। अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी क्या है? देखो, ये जो पॉलिसी है ये नरसिम्हा राव द्वारा लुक ईस्ट पॉलिसी शुरू किया गया था। ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, जब मनमोहन सिंह उसमें फिनेंस मिनिस्टर थे। अच्छा, इसके बाद में 2014 में म्यांमार में इस पॉलिसी को अपग्रेड कर दिया गया और ठीक है, तो लुक ईस्ट कर दिया गया एक्ट ईस्ट। अब देखना नहीं, इस पर एक्ट करना है। तो अब एक्ट ईस्ट लुक ईस्ट में फिर अंतर क्या है? देखो, लुक ईस्ट पॉलिसी का मुख्य फोकस भारत के व्यापारिक फोकस को पश्चिम से दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में स्थानांतरित करना था, जबकि जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसको दक्षिण पूर्व एशिया और पूर्वी एशिया के आर्थिक और सुरक्षा एकीकरण पर केंद्रित है। मतलब यहाँ पे जो सिक्योरिटी है उसको एकीकृत करने की बात किया जा रहा है, और जबकि लुक ईस्ट में क्या था, उसमें था कि जो व्यापारिक जो गतिविधि है उसको पश्चिम से दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में ट्रांसफ़र करना था। यहाँ पे कोई भी जबकि एक्ट ईस्ट में कोई ट्रांसफ़र नहीं करना है, यहाँ पे कॉमन सिक्योरिटी को डेवलप करना है, चाहे वो फ्रंट इकोनॉमिक हो, ठीक है, अच्छा, एक नया न्यूज है ये स्वास्थ्य। स्वास्थ्य क्या है? बेसिकली एक पोर्टल का नाम है, याद रखना आप लोग। स्वास्थ्य क्या एक पोर्टल है और ये पोर्टल अपने तरह का पहला पोर्टल है। इस पोर्टल को जो विकसित किया गया है वो भारत में जो जनजातीय आबादी के स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए, मतलब जनजातियों में सबसे बड़ी जो समस्या है अभी भी, चाहे वो महिला हो, चाहे शिशु हो, चाहे युवा हो, तो उनका जो न्यूट्रिशन का क्या स्टैंडर्ड है, हेल्थ का क्या स्टैंडर्ड है, उसका हमारे पास एक कोई समग्र डाटा नहीं होता था। तो ये पोर्टल विशेष करके उनके लिए ही डेवलप किया गया है ताकि उनका सटीक जानकारी हमारे पास हो। और भारत सरकार ने देश में आदिवासियों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए अन्य पहल भी शुरू किया है स्वास्थ्य के जैसे, जैसे उसका नाम है गोल। अब गोल को फेसबुक के साथ साझेदारी में लॉन्च किया गया है। गोल का पूरा नाम क्या है? Going online as leaders, going online as leaders. और इसका उद्देश्य क्या है? पाँच हजार आदिवासी युवाओं को मेंटरिंग देना है, उन्हें स्किल्ड बनाना है, उन्हें लीडर बनाना है। जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा फेसबुक और नीति आयोग के साथ इस पहल को क्रियान्वित किया जा रहा है। इसे अक्टूबर 2019 में लॉन्च किया गया था। इस परियोजना का लक्ष्य लैंगिक अंतर को भी समाप्त करना है, जो समझ रहे हो ना, जो भेदभाव है उसे भी हटाना है। एक ऐसा ही एक और नया फंड है, इसका नाम है कैंप। अब कैंप है क्या? बेसिकली है compensatory afforestation fund management and planning authority. ये कोई नया फंड नहीं है, ये फंड का जो उद्देश्य है वो थोड़ा बदल गया है। वर्तमान में इस फंड में जो भी रकम है उसका उपयोग केवल वृक्षारोपण पहल और वनीकरण के लिए किया जाएगा। ये आप लोगों को याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। मतलब इसका उपयोग क्या क्या है, इस फंड का उपयोग कहाँ का करेंगे, तो एक वृक्षारोपण के लिए, तो नगर वन योजना के तहत शहरी वानिकी को बढ़ावा देने के लिए, तेरह जो प्रमुख हैं जो नदियाँ हैं उसका जो ट्रीटमेंट है उस उपचार के लिए, वन क्षेत्र का जो है लीडार आधारित सर्वेक्षण, लीडार क्या है बेसिकली लेजर आधारित रडार होता है ये, तो इसी को बोलते हैं लीडार, लेजर बेस्ड रडार। और उसका उपयोग करके जो वन क्षेत्र है उसका जो सर्वेक्षण हम करेंगे कि कितना वन क्षेत्र है और वन से जो भी उपज होता है उस के आवागमन की सुविधा के लिए राष्ट्रीय पारगमन पोर्टल के रूप में, ठीक है। अब तो कैंप के फंड का इन सब पे उपयोग किया जाना है, तो आपको यही याद रखना है कि कैंप जो फंड है इसका उपयोग क्या है, ठीक है। चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं, आप लोग शेष यहाँ पे पढ़ लेना इसमें।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट है आर्थिक क्षेत्र परियोजना के मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी पर राष्ट्रीय मास्टर प्लान। देखो, प्रधानमंत्री अभी पंद्रह अगस्त के ई पे उन्होंने आ, जो आर्थिक क्षेत्र है, इकोनॉमिक जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, उसको मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी पर राष्ट्रीय मास्टर प्लान के तैयारी की समीक्षा किया और उसमें किस तरह का बुनियादी ढांचा में परिवर्तन है या प्रोडक्टिविटी को कैसे बढ़ाना है या आर्थिक प्रगति को कैसे पटरी पे लाना है और अवसर को कैसे विकसित विकसित करना है, तो इस सबको लेकर के इस पर काफ़ी परिचर्चा परिचर्चा हुआ था। तो ये जो विशेष आर्थिक क्षेत्र ये क्या होता है? देखो, एक विशेष आर्थिक क्षेत्र राष्ट्रीय सीमाओं के भीतर एक क्षेत्र है। एस ई जेड निवेश को बढ़ावा देने, रोजगार के अवसर पैदा करने और आर्थिक क्षेत्रों को बेहतर तरीके से संचालित करने के लिए बनाए जाते हैं। याद रखना इस बात को कि एस ई जेड क्यों बनाए जाते हैं, तो याद रखना निवेश को बढ़ावा देने, चूँकि नाम ही स्पेशल इकोनॉमिक जोन, तो निवेश को बढ़ावा देगा, दूसरा रोजगार का अवसर पैदा करना और आर्थिक क्षेत्रों को बेहतर तरीके से संचालित करने के उद्देश्य से बनाया जाता है। अब एस ई जेड का कुछ अपना पॉलिसी भी होगा। अब वो पॉलिसी में समझते हैं इसको हैं कि एस ई जेड जो नीति की जो घोषणा है वो 2000 में की गई थी और इस नीति का उद्देश्य था देश में भारी विदेशी निवेश को आकर्षित करना। इस का जो अध्यक्षता था वो किए थे बाबा कल्याणी ने, ठीक है, उनके समिति के द्वारा। और इस समिति ने 2018 में जब इसका समीक्षा किया तो उन्होंने अपना प्रमुख अपना रिपोर्ट सौंपा और रिपोर्ट जो था वो सिफारिश के रूप में था। उस सिफारिश में इस समिति ने निम्नलिखित बातों को ऐड किया कि इसमें क्या-क्या परिवर्तन करने की ज़रूरत है, कहाँ फोकस करने की ज़रूरत है। जिसमें से जो फोकस किया गया, एक है निर्माण और सेवा एस ई जेड के लिए अलग नियम और विनिमय बनाया जाए। एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए ढांचा या संरचना को डेवलप किया जाए ताकि वो सक्षम हो सके। तीसरा, प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने और उच्च गति वाले मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी, उपयोगिता बुनियादी ढांचे और व्यावसायिक सेवाओं को सक्षम किया जाना चाहिए। यहाँ पे चौथा पॉइंट है एस ई जेड में निवेश करने के लिए वैकल्पिक क्षेत्रों की अनुमति देना। पांचवा यहाँ पे है कार्य क्षेत्रों के लिए एकीकृत औद्योगिक और शहरी विकास को बढ़ावा देना। और पांच यहाँ पे जो छठा पॉइंट होगा मांग संचालित दृष्टिकोण की ओर बदलाव। चूँकि पहले क्या था, भारत आपूर्ति संचालित दृष्टिकोण के तहत काम कर रहा था, पर अब हम लोग मांग संचालित दृष्टिकोण की ओर हम लोग उसको शिफ्ट करना चाहेंगे। और फिर है एमएसएमई की भागीदारी को बढ़ावा देना। अब भारत में एस ई जेड क्या है ये समझते हैं। भारत में 230 से अधिक एस ई जेड कार्यशील हैं। इनमें से पैंसठ परसेंट तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में स्थित है।
2018-19 में देश में एस के माध्यम से लगभग 20 लाख नौकरियाँ पैदा हुई थी। 16-18 की तुलना में 17-18 में एस के निर्यात से लगभग 13 परसेंट इसका निर्यात हो गया था। और भारत सरकार इन आर्थिक क्षेत्रों में गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए कई प्रोत्साहन प्रदान कर रहा है। इसमें आर्थिक क्षेत्रों से निर्यात आय पर 100 परसेंट आयकर छूट, आर्थिक क्षेत्रों से निर्यात आय पर 100 परसेंट आयकर छूट, ये जो प्रोत्साहन के रूप में दिया जा रहा है। एस के विकास, संचालन और रख रखाव के लिए शुल्क मुक्त घरेलू खरीद इसमें शामिल किया गया है। अब एक एस अधिनियम 2005 क्या है? देखो एस अधिनियम भारत में जो अधिनियम द्वारा प्रदान किया गया कानूनी ढांचे के तहत स्थापित किया गया था इसको, और ये इसका जो प्रमुख उद्देश्य था वही आधारभूत संरचना का विकास करना, रोजगार को पैदा करना, वस्तु और सेवाओं को निर्यात को बढ़ावा देना और अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों का सृजन करना। तो ये चार पॉइंट याद रखना कि एस अधिनियम 2005 का मुख्य उद्देश्य क्या था। चार में से आपको चारों याद रखना है। चूँकि हो सकता है कुछ क्वेश्चन बना कर दे उसमें से तीन ये दे दे, एक और कोई बदल दे स्टेटमेंट और पूछे कि आप बताइए कोड दे करके इसमें से कौन सही है, वन सही है, वो एक सही है, दो सही है, एक दो तीन सही है, तीन दो तीन चार सही है या सभी सही है, तो आपको वहाँ पर निर्णय लेना पड़ेगा। तो आप रीडिंग जब करते हो तो इससे आप क्या होता है, निर्णय ले पाते हो आप, इसलिए रीडिंग करना चाहिए, सुनना चाहिए और अंडरलाइन करके भी पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट है पीएम केयर फंड पर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय। देखो पीएम केयर फंड अभी इस पर थोड़ा सा विवाद पे आ गया ये, तो पहले समझते इसका मामला क्या है थोड़ा सा, ठीक है। देखो मामला यहाँ पे ये है कि भारत सरकार ने राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत कोविड नाइन्टीन जो कोरोना आया था है, इस कोविड नाइन्टीन महामारी को रखा था। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत कोविड नाइन्टीन को रखा था। कोविड नाइन्टीन को अधिसूचित आपदा घोषित किया गया, अधिसूचित आपदा घोषित किया गया और यह मुख्य रूप से राज्य सरकारों को अपने फंड के प्रबंधन में मदद करने और उन्हें कोविड नाइन्टीन के लिए उपायों में मार्गदर्शन करने के लिए किया गया था। अब एक व्यक्ति ने जनहित याचिका उसमें दायर कर दिया, हमने पी I L file file किया सुप्रीम कोर्ट में, और आपदा प्रबंधन अधिनियम का उल्लंघन करते हुए पीएम केयर्स फंड की स्थापना की गई थी। उसने ये कहा कि इसका उल्लंघन हुआ है और इसका उल्लंघन करके पीएम केयर्स फंड का स्थापना किया गया था, और ऐसा इसलिए है क्योंकि अधिनियम के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा किसी आपदा के लिए दिए गए अनुदान को अनिवार्य रूप से एनडीआरएफ को दिया जाना चाहिए। मतलब इसका कहना था कि पीएम केयर फंड में नहीं जाकर के जो फंड आ रहा था वो एनडीआरएफ में, में को दिया जाना चाहिए। तो मामला ये था। अब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे अपना निर्णय दिया। अब उस निर्णय में कोर्ट ने कहा, कोर्ट का कहना था कि केंद्र को पीएम केयर फंड के पैसे को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया कोष में स्थानांतरित करने का निर्देश देने से मतलब के लिए हम तैयार नहीं हैं और हम इससे इनकार करते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे मानना था और उसने अपने यही निर्णय दिया है। अच्छा, अपने निर्णय में कोर्ट ने क्या कहा? तो सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि संगठन एनडीआरएफ में योगदान करने के लिए स्वतंत्र है। जो पीएम केयर फंड है वो एनडीआरएफ में योगदान चाहता है करना तो स्वतंत्र है और ऐसे योगदानों के लिए कोई निषेध नहीं है। अदालत ने स्पष्ट किया कि जो कि पीएम केयर फंड को पब्लिक चैरिटेबल फंड के रूप में स्थापित किया गया था, पीएम केयर फंड को पब्लिक चैरिटेबल फंड के रूप में स्थापित किया गया था, इसलिए एनडीआरएफ को फंड ट्रांसफर करने के लिए अदालत द्वारा कोई निर्देश जारी नहीं किया जा सकता है। तो ये यहाँ पे मुख्य विवाद था और विवाद आगे अब यहाँ पे कोविड नाइन्टीन को अधिसूचित आपदा जो हमने कहा था उसको क्यों घोषित किया गया? तो यह एसडीआरएफ मतलब राज्य जो स्टेट हो गया, आ, मतलब स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड हो जाता है ये, तो राष्ट्रीय ये राज्य आपदा राहत कोष के तहत राज्यों को सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से ये अधिसूचित आपदा घोषित किया गया था। एसडीआरएफ आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत स्थापित किया गया था। इस अधिनियम के तहत केंद्र सरकार एसडीआरएफ आवंटन में 75 परसेंट का योगदान करेगी। हालांकि धन का उपयोग राज्यों द्वारा केवल आपदाओं के लिए किया जा सकता है। इस प्रकार कोविड नाइन्टीन को एक आपदा के रूप में घोषित किया गया था। तो इसको आप लोगों को याद रखना है। चलो हमारा अगला स्लाइड है साइबर सुरक्षा नीति 2020। अभी पीछे सरकार ने चीनी ऐप सबको लगातार बैन कर रहा है और ये संख्या सौ से ऊपर जा चुका है। अब वैसे में हमें ज़रूरी ये है कि हम पे साइबर हमला हो सकता है, चूँकि पीछे भी हम पे साइबर हमला हुआ है। तो अब तक जो देश में 2013 वाला जो राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा जो नीति चल रहा था, तो उसी नीति को पुनः क्या है और ज़्यादा कठोर करने की ज़रूरत है। और नई जो नीति बनेगी, जो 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 2020 में बात चल रही कि उसको बनाया जाए, जो 2025 तक चले, तो उसको उसमें जो प्रावधान बनाए जाएंगे उसको और अधिक प्रतिबंधित करने वाला प्रावधान बनाया जाएगा इसमें। अब जरा समझते हैं कि भारत में साइबर सुरक्षा, देखो देश में साइबर मुद्दों को देखभाल के लिए भारत में 36 केंद्रीय निकाय हैं। हर संगठन की अपनी सर्ट मतलब कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम और एक रिपोर्टिंग संरचना होती है। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने भारत में साइबर सुरक्षा में तेजी लाने के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र के साथ हाथ मिलाया है और इसे साइबर प्रौद्योगिकी में निवेश करने के लिए एक आकर्षक गंतव्य बनाया है। अब जरा इसका पृष्ठभूमि समझते देखो, भारत में डिजिटल अर्थव्यवस्था अपने कुल अर्थव्यवस्था में 14 से 15 परसेंट तक योगदान करता है, जो आगे 2024 तक इसमें 20 परसेंट तक के बढ़ने का उम्मीद है।
और इसलिए ज़रूरी क्या है कि हमारा जो साइबर स्पेस है उसको तत्काल मजबूत हम करें, नहीं तो क्या होगा कि 2016 में बैंकों ने घोषणा किया कि तीन दशमलव दो मिलियन डेबिट कार्ड का विवरण लीक हो गया था। एक यहाँ पे देखोगे लीक हो गया था ये। 2019 में कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर एक मेलवेयर द्वारा हमला किया गया था। मेलवेयर क्या होता है? वायरस होता है या, ठीक है। और 2018 में पुणे के कॉस्मोस बैंक पर मेलवेयर द्वारा हमला किया गया और बैंक को चौरानवे करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। इसलिए ज़रूरी क्या है कि हम नए साइबर जो राष्ट्रीय साइबर नीति है उसको हम लेकर के आएँ और उसमें प्रावधानों को मजबूत करें। अब इसकी आवश्यकता का जो कारण है यहाँ पे दिया हुआ है कि भारत को निम्नलिखित कारणों से एक मजबूत राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति बनाने की आवश्यकता है, जिसमें भारत में कोविड नाइन्टीन संकट के बाद डिजिटलीकरण बढ़ा है। एक, रैंसमवेयर का बढ़ने या उसके हमले होने का संभावना बढ़ गया है। वर्तमान साइबर खतरे के प्रदेश में मुख्य रूप से तीव्र तकनीकी विकास जैसे internet of things, cloud computing, artificial intelligence, five G आदि कारण सबसे कठिन चुनौती होने वाला है। और नई जो तकनीक है, हमारे यहाँ जो लोग हैं वो उतने एजुकेटेड नहीं हैं जितना आ, वो दिखते हैं। एक्चुअली ये टेक्निकल चीज़ है, इसके विषय में लोगों को जानकारी नहीं होती है और वो कई बार ऐसे साइट्स पे चले जाते हैं जहाँ पर नहीं जाना चाहिए, या उनके सिस्टम से डाटा गायब होते रहता है पर उन्हें जानकारी भी नहीं होता, उन्हें लगता है कि एज यूजुअल बातें हैं क्योंकि वो उनका यूज नहीं है, इसलिए वो डाटा का महत्व नहीं समझ पाते हैं। और इसी का चोरी कोई कर रहा है और इसी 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 इंटरनेट के माध्यम से आपके सिस्टम में कोई घुस करके आपका गोपनीय सूचना ले सकता है, उसके हैकिंग कर सकता है, उसका फिशिंग कर सकता है, या आपके सिस्टम को वैंडल कर सकता है, मतलब नष्ट कर सकता है और कई तरह से आपको प्रताड़ित कर सकता है। चलो एक और जो नई है ये है कर्नाटक मैसूर। कर्नाटक जो सरकार है उसने मैसूर और बीदर के बीच एक औद्योगिक गलियारे का निर्माण कर रहा है। अभी औद्योगिक गलियारे का निर्माण का मतलब हुआ कि सरकार चाहती है कि वहाँ पे वाणिज्य बढ़े, वहाँ पे उद्योग बढ़े, वहाँ पे व्यापार बढ़े, ये चाहती है, और ताकि उसका जो सकल घरेलू जो उत्पाद है उसमें बढ़ोतरी हो। और और इस परियोजना के कारण वहाँ पे लगभग ये माना जाता है कि पैंतीस लाख रुपए का लक्ष्य जो मतलब जीडीपी जो है राज्य सरकार को प्राप्त होगा। इससे पहले भी कर्नाटक सरकार कई सारे कदम उठा चुका है विकास की दिशा में, जैसे श्रम कानून को उसने सिंप्लीफाई किया, और एक ए पी एम सी संशोधन अधिनियम लाया, भूमि सुधार संशोधन अधिनियम लाया। तो ये सब कर्नाटक सरकार लगातार सक्रिय रूप में काम कर रहा है। अब भारत में जो औद्योगिक गलियारा हैं, अब कई सारे औद्योगिक गलियारा अभी हाल में घोषणा किया गया था, जैसे मान लो दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा एक, दूसरा देखोगे चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा दो, तीसरा देखोगे बेंगलुरु मुंबई आर्थिक गलियारा तीन, चौथा है अमृतसर कोलकाता औद्योगिक गलियारा पाँच, पांचवा है ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो ये तमाम क्या है, ये सारे औद्योगिक गलियारे बन रहा है, अलग अलग राज्य अलग अलग डिस्ट्रिक्ट उसमें शामिल हो रहा है। और यह जो कॉरिडोर है ये राष्ट्रीय विनिर्माण नीति 2011 को लागू करने में भी मदद करेगा। तो राष्ट्रीय विनिर्माण नीति क्या है? देखो, राष्ट्रीय विनिर्माण नीति जो दो हज़ार ग्यारह है, इस नीति का प्रमुख जो उद्देश्य है वो जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र की हिस्सेदारी को 25 परसेंट तक सुधारना है। इससे एक दशक में 100 मिलियन रोजगार सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है इस नीति के तहत। तो इसको आप लोगों को याद रखना है। चलो, एक और हमारे पास स्लाइड है, वो है अटल सुरंग को लेकर के। अब अटल सुरंग ये बेसिकली लेह मनाली राजमार्ग पर पीर पंजाल रेंज में रोहतांग दर्रे के नीचे बनाया जा रहा है। तो ये आपको याद रखना है कि ये कहाँ पे है, तो लेह मनाली राजमार्ग पर है, पीर पंजाल रेंज में है और रोहतांग दर्रे के नीचे इसको बनाया जा रहा है। ये समुद्र तल से इकतीस सौ मीटर की ऊंचाई पे है और इस सुरंग की लंबाई लंबाई जो है 8.8 किलोमीटर है। यह सियाचिन ग्लेशियर और अक्साई चीन में स्थित सैन्य उपक्षेत्र को आपूर्ति करने के लिए मार्ग प्रदान करता है और इस प्रकार से ये चीन के विरुद्ध एक बेहतर हमें सुविधा प्रदान करता है ये। अब ये जो सुरंग था, इसे सबसे पहले जब अटल बिहारी वाजपेयी जब पीएम थे तो उन्होंने इसको प्रस्ताव में लाया था। हालांकि इसका कहानी अगर पीछे जाएं तो बहुत लंबी कहानी है, वो आज से करीबन डेढ़ सौ साल पहले से ये सुरंग पे का कुछ कुछ प्रस्तावना आते रहा है, पर सक्रिय रूप में कारगर जमीन जमीनी स्तर पर अटल बिहारी वाजपेयी ने इसको प्रस्ताव में लाया था और 2002 में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को सुरंग बनाने का काम सौंपा गया था। इसे शुरू में रोहतांग सुरंग का नाम दिया गया था, पर बाद में जब मोदी जी आए हैं तो इसका नाम उन्होंने अटल सुरंग रखा है और यह सुरंग मनाली और लेह के बीच की दूरी को छियालीस किलोमीटर कम करेगा। अब इस सुरंग के बनने से जुड़ी हुई चुनौतियाँ क्या है? देखो, सुरंग है, पहाड़ी क्षेत्र है, बर्फीला क्षेत्र है। सबसे बड़ा तो समस्या वहाँ पे होगा हिमस्खलन का होगा समस्या। दूसरा है कि यहाँ पे जो खुदाई का जो कार्य है वो जोखिम भरा कार्य होगा। तीसरा जो है, हाँ, इसका जो खुदाई है वो चूँकि दोनों छोर से किया जाएगा, एक छोर से हो ऐसा नहीं होगा नहीं। और सर्दी के दौरान ये जो पास होगा ये बंद पड़ा रहता है, इसलिए सर्दियों में खुदाई केवल दक्षिणी हिस्से में की जा सकती है, अन्य हिस्सों में नहीं की जा सकती है। तो ये तमाम इससे जुड़ा हुआ बाधा है। अब इससे जुड़ा हुआ जो कुछ फैक्ट्स है इसको आप लोग यहाँ पे आप खुद से पढ़ लोगे। और चूँकि वीडियो बड़ा होने वाला है इसलिए मैं कुछ चीज़ें आप लोगों की जिम्मेवारी पे छोड़ दे रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसको आराम से पढ़ो, इसमें से क्वेश्चन को भी निकालो। अक्सर मैं कहते रहा हूँ कि भाई जो भी लोग सीरियस हैं आ, सही से पढ़िए, इसी से सवाल आपको आएंगे और फिर आप परेशान ना हो। आगे आप लोगों को वीडियो मिलता रहेगा जब तक मैं खाली हूँ, और फिर जब व्यस्तता बढ़ जाएगी तो उसके बाद तो मैं कह नहीं सकता हूँ क्या होगा आगे। चलो, thank you, bye.